Hello guys, this is Sonu and welcome to our channel true update. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा सेट टॉप बॉक्स के सेटिंग्स के बारे में। तो गाइस, नॉर्मली लोगों के साथ ये हो रहा है कि जो अभी अपने टीवी को ओपन करते हैं तो उनके साथ यहाँ पे ये पैच वाल वाला यूआई शो करता है, ना ही उनका सेट टॉप बॉक्स के साथ चैनल प्ले नहीं होता है डायरेक्टली। सो गाइस, इस वीडियो में इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अपडेट से पहले, अपडेट के बाद तो गाइस मैं आपको वीडियो बना नहीं पाया, तो अपडेट के बाद बना रहा हूँ, एंड्रॉयड नाइन अपडेट के बाद। तो गाइस, सबसे पहले मैं अपनी टीवी को जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने रीस्टार्ट कर दिया है ताकि आपको समझ में आ जाए आपको साथ जो प्रॉब्लम आ रही है क्या आ रही है। सो गाइस, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे हमारी टीवी लगभग अब रीस्टार्ट हो रही है। और हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं Mi TV से रिलेटेड ही वीडियो लाते रहता हूँ मोस्टली। एंड्रॉयड टीवी, जियो टीवी, जितने भी प्रोसेस होता है सारी चीज़ें बताते रहता हूँ अपने चैनल पे। So guys, as you can see हमारी टीवी लगभग अब रिस्टार्ट हो रही है और यहाँ पे गाइस टीवी रिस्टार्ट हो गई है। उसके बाद जैसे कि देख सकते हो मैंने सेट टॉप बॉक्स ऑन कर रखा है, कनेक्टेड है एवी से, फिर भी ये यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो करता है मोस्ट ऑफ, मतलब डायरेक्टली एवी वाला चैनल या एच डी वाई जो भी आपने सेट कर रखा होगा उसके साथ प्ले नहीं होता। यही प्रॉब्लम है नॉर्मली जो लोगों के साथ, ठीक है। तो गाइस, इसके लिए यार आपको करना क्या है, सिंपली सेटिंग्स में जाना है। अगर आप डायरेक्टली प्ले करना चाहते हैं तो सिंपली सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे नीचे आ जाना, बिल्कुल नीचे स्लाइड करके एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली नीचे आ जाना और एक यहाँ पे इनपुट का ऑप्शन मिलता है दूसरे नंबर पे, तो इनपुट वाले ऑप्शन में जाना और सबसे लास्ट में जाना है आपको stay on the previous source guys, तो इसे ऑन कर लेना ये वाला ऑप्शन। और उसके बाद मैं अगेन आपको मैं अपनी टीवी को बैक आऊँगा और रिस्टार्ट करके दिखाता हूँ कि क्या ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। सो गाइज अगेन मैं अपनी टीवी को रिस्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो गाइज आपने जो भी चीज़ें कनेक्ट कर रखे हुए एच डी एम आई जो भी कलेक्ट कनेक्ट कर रखा हुआ है ए वी, तो इस सिंपली जो सेटिंग्स अभी हमने ऑन किया तो इस सिंपली सेटिंग्स को ऑन कर लेना है और अपने सेट बॉक्स को ऑन रखना है। जैसे कि मेरा सेट बॉक्स ऑन है तो यहाँ पे सिंपली ये कर लेना, उसके बाद अपनी टीवी को रिस्टार्ट कर देना, ठीक है। उसके बाद ये डायरेक्टली आपके एच डी एम आई या जो भी सेट कर रखा होगा उस पर डायरेक्टली प्ले हो जाएगा। So guys, as you can see हमारी टीवी बूट हो रही है। गाइज अब इसके बाद ये हमारी टीवी जो है डायरेक्टली हमारे सेटअप बॉक्स पे प्ले होने वाली है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना गाइज, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हो ये हमारा बूट हो गई है टीवी और ये हमारी टीवी अब डायरेक्टली सेटअप बॉक्स पे जाने वाली है। तो गाइज अभी यहाँ पे देख जैसे कि देख सकते हो ये ये भी यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है लेफ्ट हैंड साइड में कॉर्नर में देख सकते हो, और ये डायरेक्टली आपके ए वी पे प्ले हो जाएगा। So guys thanks for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है।